पिछली बार bjp के साथ
हाँ थे थे पिछले साल, झूठ नहीं बोलते।
भाजपा को भी यहाँ से विदा करनी।
नाराजगी है, भूखे मरने का बहुत हो गया।
ऐसी सरकार झूठी हमने कभी नहीं देखी।
भाई जब से सरकार आई है देखो कहीं भी एक रुपए का कहीं काम नहीं है। जहाँ भी कहीं काम करने की कोशिश करते हैं वहाँ लॉस ही लॉस होता है।
नमस्कार, मैं हूं जितेंद्र गौतम और आप देख रहे हैं JanhitTimes. इस वक्त मैं मौजूद हूं उत्तर प्रदेश के पश्चिमी उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर के गांव सिसरौली में। इस गांव की खास बात यह है कि जब किसान आंदोलन शुरू हुआ तो शुरुआत भी यहीं हुई, यहीं से हुई थी और ये गांव किसान नेता राकेश टिकैत का है, इसीलिए हम यहाँ पर पहुँचे हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि इस बार किसानों का मिजाज क्या है, क्योंकि तेरह महीने आंदोलन चला था और उसके बाद अब विधानसभा चुनाव हैं। तो हमारे साथ तमाम गांव की जनता जुड़ चुकी है, इनसे बातचीत करते हैं। हाँ, शुरुआत बाबूजी आपसे करते हैं, क्या नाम है आपका?
रामपाल सिंह है।
गांव में वाकई माहौल, असली माहौल क्या चल रहा
असली बहुत लोग तो लगा यहाँ तो इलाके में ही।
है? अच्छा, bjp को लेकर क्या नाराजगी है जब उन्होंने कहा था कि आंदोलन वो तीन
मर के बाहर सांड फिरे, तू सारे खेत खा दिए भाई, मारा नहीं छोड़ा कुछ भी खेती में इंसान ढूंढना है। नाराजगी है, भूखे मरने का बहुत हो गया।
अच्छा, गांव के खेतों की ट्वेलों की बात की जाए, उनकी क्या स्थिति है?
तो लोग क्या स्थिति कुछ भी नहीं लगे, पटे तो है। अरे सौ रहा इतना बिल खरीदते हमारे पे क्या पटेंगे, ये बिल भी नहीं पटे हमारे तो। हाँ तो भूखा मरना बहुत कर दिया भाई। हाँ।
चलिए, महंगाई और किसान पहले से ही परेशान है, इस तरह का जो हमारा रियलिटी चेक है उसमें ये दिखाई दे रहा है। और भी बुजुर्ग मौजूद हैं। जी बाबूजी, आपका क्या नाम?
ब्रजपाल है जी।
इस बार कौन हो सीएम?
हमारे तो ये यो, यो अखिलेश है, लोक दल है हमारी तो।
पिछली बार bjp के साथ थे?
हाँ थे थे पिछले साल, झूठ नहीं बोलते। लोग लोग क्या करते और परेशानी में दिए वोट हमने, परेशानी में दिए जी। अरीब का और ज़्यादा परेशानी होगी। ये गायें छुट रही, कोई बिजार छुट रहे, सब खेत गा गिरे, रात को पहरा दे रहे, परेशान है पूरे। घास घास छोलने में भी परेशानी आती है, दिन भर छोल में लगे, रात को वहाँ जाना पड़े, बहुत बुरा हाल है।
और भी किसान मौजूद हैं। आ ताऊ जी, क्या नाम है आपका?
सितार सिंह।
और भी कोई मुद्दे हैं खेतों को लेकर?
मुद्दे हैं।
कौन कौन से
मुद्दे ये है कि ये जो बंदर नचवा है, राजा बने हमारा हमारे यहाँ देश में, हम इनको यहाँ से अब निकाल देंगे, इनका कुकड़ा साफ कर देंगे।
कौन है बंदर नचावा?
बंदर नचवा modi भी है और योगी भी है, दोनों ही हैं।
तो इस बार अगर बात करें महंगाई को लेकर तो गांव में कैसा हाल है?
गांव में सब एक तरफा इसकी ये जो गठबंधन है, गठबंधन की लो वोट दी जा रही। कोई गांव ऐसा नहीं है कि जिसमें नहीं दी जा रही। भाजपा को भी यहाँ से विदा करनी।
चलिए और भी लोग मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। आप बाबू जी, आपका क्या नाम?
महेंद्र।
एक चीज़ बताइए, महंगाई को लेकर कितनी परेशानी होती है आपको?
महंगाई को महंगाई को लेकर तो ढेर है। महंगाई है, डीजल है, खाद के दाम है, बिजली के दाम है, उन लोग बढ़ा दिया आसमान लो, इन्हें पड़ेगा कौन? ये तो मार दिए सांड फिरे दिखे, इन्होंने तो मार दिए ठोड़। ऐसी सरकार झूठी हमने कभी नहीं देखी। प्रधानमंत्री भी रहे, पीढ़ी तो पीढ़ी लो, हर वक्त झूठ बोलने का काम। बिजनौर था रैली क्यों हटा ली बात ना, वहाँ पांच ही आदमी गए नहीं। अब, अब मौसम खराब था ना, झूठ प्रधानमंत्री के मुंह पर चौदह दिन परमिट करवाएंगे, गंडे का नो करेंगे, बस ड्रामेबाजी करके हमारी तस तसी कर दी ने।
बेरोजगारी है, महंगाई है, टाइम पे पेमेंट नहीं है, सब बेरोजगारी है।
अच्छा, बेरोजगारी किस कदर है ऐसे?
बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। नौजवान फिरा धक्के खाता, नौजवान फिरा धक्के खाता, बताइए क्या रोजगार है? कोई भर्ती नहीं खोल रही, कुछ भी नहीं है।
महंगाई को लेकर और बेरोजगारी को लेकर हर गांव में आवाज़ उठ रही है। आ, युवा हमारे साथ मौजूद हैं, क्या नाम है?
आरिफ सिद्दीकी।
क्या करते हैं?
मैं अपना बिजनेस करता हूँ।
बढ़िया चल रहा है
भाई? बिजनेस कहाँ, ये काम तो छोड़ दिए इन्होंने, कुछ भी जीरो कर दिया बिल्कुल, कोई मामला ही नहीं रहा कि कहीं कमाई हो, बिल्कुल ख़त्म हो चुका बिजनेस, कुछ नहीं है।
किस तरह से घाटा हो रहा है या फ़ायदा हो रहा है, क्या हो रहा है, किस तरह से हो रहा है?
भाई जब से सरकार आई है देखो कहीं भी एक रुपए का कहीं काम नहीं है। जहाँ भी कहीं काम करने की कोशिश करते हैं वहाँ लॉस ही लॉस होता है, कहीं ऐसा नहीं नजर आता कि यहाँ पे कोई प्रॉफिट होगा। जीएसटी बढ़ा दी इन्होंने, जो काम मान के चलिए कपड़ा दो रुपये का आता था उस पर जो है जीएसटी बढ़ा दी, वही चीज़ तीन रुपये की पड़ गई, तो आ, हम पब्लिक में क्या रेट बेचेंगे? तो लॉस तो होना ही है, निश्चित है बात। और युवाओं पे जो है इन्होंने नौकरी छीनी है, मतलब काफ़ी मुद्दे इस तरह के हैं, किसानों के है, महंगाई को लेकर है, बिजली को लेकर है। और सबसे बड़ी बात मैं आपको बताना चाहूँगा, जो इन्होंने भाइयों के बीच में खाई पैदा करी थी, आज बड़ी खुशी का माहौल है कि यहाँ पे हिंदू मुस्लिम जो एक गुलदस्ता था वो दोबारा से फिर उसी पोजीशन में आके खड़ा हो गया है। और यही गुलदस्ता यहाँ से इस सरकार को उखाड़ने का काम करेगा। आने वाली दस तारीख को यहाँ पे आरएलडी और समाजवादी के जो गठबंधन के प्रत्याशी हैं राजपाल बालियान जी, वे पूर्ण बहुमत से बहुत अच्छी वोटों से जीतकर विधानसभा जा रहे हैं।
इनका कहना है कि गठबंधन के जो प्रत्याशी हैं वो जीत रहे हैं। आपसे जानना चाहेंगे क्या नाम है?
जी, हारून अली सिद्दीकी नाम है मेरा। दरअसल चुनाव का जो मेन मुद्दा है अब की बात, वो जो इनका सब्जेक्ट था वो सब्जेक्ट ख़त्म हो चुका है, धार्मिक आधार पर ध्रुवीकरण करना। अब की बार जो मुद्दा है वो युवाओं का मुद्दा है, बेरोजगारी का मुद्दा है, महंगाई का मुद्दा है। महंगाई कहाँ से कहाँ पहुँच गई, आप देखिए चरम पर महंगाई आज के टाइम में। युवाओं को जहाँ तक रोजगार देने की बात थी, वो रोजगार तो इन लोगों ने दिया, लेकिन वो रोजगार क्या दिया आप ये पूछिए। सारे जितने भी हमारे युवा हैं, पढ़े लिखे हैं, वो रात को बेचारे बैटरी लेकर, लाठी डंडा लेकर सारे खेतों में पहरा दे रहे हैं, सारे के सारे खेत उड़ा दिए आवारा पशुओं ने। तो वो रोजगार तो युवाओं को मिला, ठीक। जहाँ तक महंगाई का मुद्दा है, गरीब आदमी, आम मजदूर किस्म का आदमी है जो मेहनत करता है, दिन को कमाता है, शाम को अपने बच्चों को लेकर आता है, वो एक हज़ार का सिलेंडर कहाँ से ले पाओगा? आप सोचिए। तेल के दाम देखिए कहाँ से कहाँ आसमान पर पहुँच गए। तो अब की बार और कोई मुद्दा नहीं है, किसान का मुद्दा है। कहाँ आज किसान की क्या दुर्दशा है आप देखिए। तो अब की बार जो चुनाव है वो फसल और नस्ल बचाने का चुनाव है। और आप पश्चिमी उत्तर प्रदेश में देखेंगे शुरुआत यहाँ से होने जा रही है। अब की बार जुमलेबाजों की जो सरकार है वो पश्चिमी उत्तर प्रदेश से पूरी तरह सफा होगा और इसका असर पूरे उत्तर प्रदेश में जाएगा और एक पूर्ण बहुमत की सरकार जयंत जी और अखिलेश जी प्रदेश में बनाने जा रहे हैं।
तो बिल्कुल देखिए, यहाँ हम गांव का आपको हाल दिखा रहे थे, क्योंकि पश्चिम उत्तर प्रदेश की अगर बात की जाए तो ये उसकी जड़ है और यहीं से राजनीति में जो बदलाव आने हैं या जो बदलाव आने की बात की जा रही है वो साफ तौर पर दिखाई दे रहे हैं। बहरहाल परसों वोटिंग है और 10 मार्च को रिजल्ट आना है और उसके बाद ये भी साफ हो जाएगा कि आखिरकार कौन उत्तर प्रदेश का दोबारा से सीएम बनता है या फिर कौन उत्तर प्रदेश का अगला सीएम होता है। मुजफ्फरनगर के गांव सिसरौली से मैं जितेंद्र गौतम, JanhitTimes.